कहीं इश्क है कहीं जवाई कहीं दर्द है कहीं निशानी कुछ जानी कुछ पहचानी सुनो आरत की जबानी हासी तेरे कहानी हासी तेरे कहानी हासी तेरिघक इंवाई प्रूट्थ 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 गुटो पच्रीयर आप यहां गुटो भी पुलिस गुटो आप यहां गुटो आप यहां पुलिस गुटो आप यहां और तुम तो जानती हो वह हॉस्पिटल में कुनाल का कोई रिलेटिव बंतर पहुंचिया था ऐसे हालात में तुमें कुनाल को लेकर अकेले यहां नहीं आना चाहिए वो भाईया मुझे लगा कि शायद यहां पे कुनाल को कुछ याद आजाए मैं समझता हूं गुड़ पर इसे हालात में कुनाल की जिन्देगे कारिस नहीं लेसे अगर गलको कुछ इन्हें हो जाए तो हम खुद को कभी माफ नहीं कर पाएंगे नहीं इसमें इनकी कोई गल्गी नहीं मैंने इनसे कहा था कि घर में मुझे कुछ गुटन सी महसूफ हो रही है कहीं भार चलते हैं और यहां आकर मुझे अच्छा लगा हाला कि इस जगह में पहली बार आया हूँ लेकिन ऐसे लगा जैसे यह जगह को जानी पैचानी सी कॉनाल गुड़ो ने तुमारी जिमेदारी ली और मैं जानता हूँ मेरी भेहन जब कोई जिमेदारी लेती है तो उसे पूरी तरीखे से नबाती है अब चले आज तो तुमने बचा लिया इसे आजया गर्वाल बेजिन देखता हूँ कब तक करन को मौत के साय से तुम बचा पाते हूँ करन के सकते हैं करन के लिए तो करन की तक पाते हैं करन के साय सब्स्सक्राइब झाल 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 करन के बैग में आप क्या देखना जाती हैं? गोरी मेरा दिल ये मानने को तायार ही नहीं ये कारन की आदास चली गए बार-बार मुझे ये ही लगता है कि वो एक जूता नाटक रचा है और उसके छूट को साबिध करने के लिए मुझे सिर्फ एक सुबूत की जरूरत है कोई सिर्फ एक सुबूत मैं आपके हालत समद सकती हूँ लेकिन गुजरी होई जंदगी में उलचकर आप क्यों अपना आज कवारी है अपने रिष्टों में दूरियों का कारण आप खुद क्यों बन रही है मैं जानती हूँ कि आप ऐसा नहीं चाहती है तीब मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि जो रास्ता पीछे छूट गया है उस पर दुबारा चलने की कोशिश मत कीचे अगर ये सच सामने आ गया न तो कई जिंदगियां बरबाद हो जाएंगी जादो कुछ बताया बताया इंका कहना है कि इनके बीबी के और इनके बीच बहुत जगड़े होते थे तुम जाओ जुरत पड़ी तो मैं दुमें बुलाओंगा जी सर तो आपके और आपके बीबी के बीच रिस्टे ठीक नहीं है इसलिए आपने उस रिस्टे को इखत्म कर दिया मैंने अपने बीबी को घड़ से नहीं निकाला वो खुद मेरा घ़ छोड़ कर गई है आपके पड़ोसियों से हमें पता चला है कि आपने शादी के बाद अपने बीबी को अपने घर में ही क्लेट करकर रखा था उन्हें किसी के साथ मिलने नहीं दिया गया यहां तक कि उसे अपने ममी पापा के साथ भी मिलने नहीं दिया गया इसक्टर सब्साइट सरास